हेलो फ्रेंड्स, आप सुन रहे हैं आपके अपने मित्र और मैं Pakhi Chaturvedi.
आपके अपने मित्र में भव्य मुकाती।
We are students of Allegiance Academy Kukshi from fourth standard.
We are students of Allegiance Academy Kukshi from fourth standard. आज आप सबका स्वागत है आपके पसंदीदा प्रोग्राम Allegiance FM 94.8 में। आज मैं और पाखी चर्चा करेंगे उस महत्वपूर्ण त्योहार पर जो इस माह चौदह या पंद्रह तारीख को बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है।
अच्छा भव्य, तुम मकर संक्रांति के बारे में कह रहे हो, यह मेरा पसंदीदा त्योहार है।
हाँ पाखी, भारत को त्योहारों का देश कहा जाता है और देश में विभिन्न धर्मों के लोगों द्वारा देश के अलग अलग हिस्सों में कई त्योहार मनाए जाते हैं। हर त्योहार मनाए जाने के पीछे कोई धार्मिक तो कोई पौराणिक कारण या कोई मान्यता या कहानी अवश्य होती है, पर मकर संक्रांति इनमें से अलग त्योहार है। देश के विभिन्न राज्यों में इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है, जहाँ पंजाब और हरियाणा में इसे लोहरी, पश्चिम बंगाल में उत्तरायण या खिचड़ी, आंध्र प्रदेश, केरल व कर्नाटक में संक्रांति, तमिलनाडु में पोंगल तो असम में बिहू और गुजरात में पतंग का त्योहार आदि नामों से जाना जाता है।
हाँ भव्य, मकर संक्रांति का त्योहार फसलों की अच्छी पैदावार के लिए भगवान को धन्यवाद देने और उनका आशीर्वाद हमेशा किसानों पर बना रहे उसके लिए मनाया जाता है। खेत में उपयोग की जाने वाली हल, कुदाल, बैल इत्यादि की पूजा की जाती है और भगवान किसानों पर अपना आशीर्वाद हमेशा बनाए रखे इसलिए सूर्य देव की पूजा की जाती है।
बाकी हिंदू कैलेंडर के अनुसार पौष महीने में जब सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण यानी कि मकर रेखा में प्रवेश करता है तो मकर संक्रांति का यह त्योहार मनाया जाता है। देश के विभिन्न हिस्सों में इसे अन्य नामों के साथ मनाया जाता है, परंतु सभी जगहों पर सूर्य की ही पूजा की जाती है। देश के अलग अलग राज्यों में विभिन्न नामों वाले इस त्योहार में फसलों की अच्छी पैदावार के लिए भगवान सूर्य की पूजा कर उन्हें धन्यवाद दिया जाता है। मकर संक्रांति के पर्व में भगवान को तिल, गुड़, ज्वार, बाजरे से बने पकवान सूर्य को अर्पित किए जाते हैं और फिर लोग इनका सेवन भी करते हैं।
भव्य, मकर संक्रांति के दिन मकर रेखा में सूर्य प्रवेश की वैज्ञानिक और आध्यात्मिकता दृष्टि से बहुत महत्व होता है। सूर्य दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की बढ़ने लगता है। इसे इसे ही हम उत्तरायण कहते हैं। आध्यात्मिक दृष्टि से, आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो ऐसा होना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन लोग पवित्र नदियों में स्नान करके अपने पापों को धोते हैं और सूर्य देव की पूजा करते हैं और उनका आशीर्वाद लेते हैं। इस दिन लोग दान भी करते हैं। ऐसा मान, ऐसा माना गया है कि दान करके सूर्य देव खुश हो जाते हैं, मोक्ष और मोक्ष की प्राप्ति होती है।
हाँ बाकी दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध में सूर्य का प्रवेश करना बहुत ही शुभ माना जाता है। स्वास्थ्य का प्रवेश के नज़रिए से देखा जाए तो यह बहुत शुभ माना गया है। इसके साथ ही दिनों के समय में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। मकर संक्रांति का त्योहार हर्ष और उल्लास भी हो, भी अपने साथ लेकर आया आता है। कई जगहों पर इस दिन पतंग उड़ाने की भी प्रथा है और पतंगबाजी का आयोजन भी किया जाता है। बड़े और बच्चे बड़े ही आनंद और जोश के साथ इसे मनाते हैं।
भव्य, तुम्हें पता है कि मकर संक्रांति का त्योहार मुझे अच्छा क्यों लगता है? क्योंकि यह ऐसा ऐसा दिन होता है जिस दिन आकाश में रंग बिरंगी पतंगों से भरा होता है। बच्चों में पतंग उड़ाने की का बहुत उत्साह होता है, जो बच्चों में 10-15 दिन पहले से ही देखा जा सकता है। बच्चे इस दिन के लिए तैयारी पहले से ही पतंग, मांझे इत्यादि खरीद कर घरों में रख देते हैं। इस दिन बहुत लोग स्नान के लिए कुछ धार्मिक स्थलों जैसे वाराणसी, प्रयागराज, हरिद्वार और आदि गंगा के पवित्र घाटों पर स्नान करने जाते हैं।
हाँ बाकी इस दिन मेरे घर के सभी सदस्य जल्दी उठकर नर्मदा नदी में स्नान करने के लिए जाते हैं। स्नान के बाद नए कपड़े पहनते हैं। स्नान करने के बाद हम सूर्य देव को जल चढ़ाते हैं, उनकी पूजा करते हैं और उन्हें गुड़, चावल और तिल से बने चीज़ों का भोग लगाते हैं और अच्छी फ़सल पैदा करने के लिए सूर्य देव का धन्यवाद और उनकी पूजा करते हैं। फिर गुड़ और तिल से बने पकवान खाते हैं। दोपहर तक नई फ़सल के चावल से खिचड़ी बनाई जाती है। हम सब मिलकर खिचड़ी को देसी घी और गुड़ तथा दही के साथ खाते हैं। मुझे पतंग उड़ाना बहुत ही पसंद है तो मैं अपनी पतंगों के साथ छत पर चला जाता हूँ और देर शाम तक पतंगबाजी करता हूँ।
भव्य, तुम्हें पता है कि मकर संक्रांति पर महाकुंभ मेले का आयोजन भी होता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करके मान्यता है, इसीलिए लोग स्नान के लिए गंगा के घाटों पर जाते हैं। अर्ध और इस मेले को, इस मेले का में भी रूप आयोजित किया जाता है, जिसे अर्ध कुंभ और महाकुंभ मेले का नाम दिया जाता है। और वाराणसी में हर वर्ष अर्ध कुंभ का मेला लगता है और प्रयाग के संगम में महाकुंभ का आयोजन किया जाता है। यह महाकुंभ क्रमशः प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक की घाटों पर महाकुंभ पर्व के रूप में मनाया जाता है। भव्य ऐसी मान्यता है कि इस महाकुंभ में स्नान के आपके वर्षों के पाप धुल जाएंगे और आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। यह मेला मकर संक्रांति के दिन ही शुरू होता है और महा एक तक रहता है।
बाकी तुम्हें पता है, मकर संक्रांति के दिन दान देने का विशेष महत्व है। इस दिन संतों तथा गरीबों को दाल, चावल, तिल और का पैसों का दान दिया जाता है तथा महादान माना गया है। इसलिए उपज में पैदा हुई फसलों का दान गरीबों और संतों में करके चारों तरफ खुशियां बांटना इस पर्व का उद्देश्य है।
हाँ भव्य, मकर संक्रांति का अपना एक आध्यात्मिक और सांस्कृतिक महत्व है। देश भर में लोग पूरे उत्साह और जोश के साथ इस त्योहार को मनाते हैं। यह हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है, जिसका उद्देश्य आपसी भाईचारा, एकता और खुशियों को बांटने या है। इस दिन अन्य धर्मों के लोग भी पतंगबाजी में अपना हाथ आजमाते हैं, आनंद लेते हैं। गरीबों, जरूरतमंदों और संतों को दान के रूप में अन्न और पैसा देकर उनके साथ अपनी खुशियां बांटते हैं, ताकि चारों ओर बस खुशियां ही रहे। तो फिर मिलेंगे आप एक नए टॉपिक के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम Allegiance FM 94 पॉइंट के साथ। धन्यवाद।